Hello everyone, welcome to Art with Joshi और आज बनाने वाले हैं अशो का चक्र जिसके लिए चाहिए हमें कमपर्स, पैंसिल, डी, स्केल और ब्लू स्केच पैन या मारकर तो शुरू करते हैं आज का वीडियो बहुत ही सिंपल स्टेप्स में तो लेट्स स्टार्ट सबसे पहले जितना बड़ा हमें अशो का चक्र चाहिए उस हिसाब से हम बनाएंगे एक सर्कल अब उससे थोड़ा सा डिस्टेंस छोड़के एक और सर्कल बनाएंगे अब सेंटर में हम एक और सर्कल बनाएंगे और बिल्कुल एंड में एक छोटा सा सर्कल तो basically हमने 4 circles draw कर लिए है अब हमें क्या करना है with the help of a scale हम center में एक line दे देंगे अब हम अपना D लेके 30 degree के angle पे points डालेंगे तो 30, 60, 90 ऐसे हम points डालेंगे दोनों sides पे तो हमारा ये पूरा 180 degree होता है तो बड़े अराम से हम 30, 30 degree के gaps पे सारे points डाल देंगे और अब हम 15 degree पे points डालेंगे जैसे 15 पे डाला फिर हम 45 पे डालेंगे 75 पे 105, 135 and 165 तो same steps हम दूसरी तरफ भी repeat करेंगे इसका फाइदा क्या होगा हमारे equal distance पे 24 spokes बन जाएंगे ये बहुत important है कि हमारे अशो का चक्र में equal distance पे 24 lines होनी चाहिए और सबसे जादर difficult होती है इन lines को बनाना अब जो हमने points डालें उसको center point से join करते जाएंगे तो जैसे हम इने join करेंगे हमारे पास आज जाएंगे हमारी 24 lines अब अपने पतले blue marker की help से मैं एक curve line बना रही हूँ center line पे एक छोड़ा सा curve देके दोनों तरफ से join कर रहे हूँ इसी style से आपको सारी 24 lines पे ये pattern बना देना है तो लग रहा ना हमारा चक्र बहुत ही beautiful अब हम क्या करेंगे outer जो lines है उसको भी अपने पतले माकर से पहले outline करेंगे और उसके बाद एक ठिक माकर लेके उसको color fill करेंगे आप पतले माकर से भी फिल कर सकते हो और अगर ठिक माकर से करोगे तो बहुत ही patiently काम करना है हमें बिल्कुल भी जल्दी नहीं मचानी नहीं तो हमारा बाहर आजाएगा color और हमारा पूरा चक्र खराब हो जाएगा अब मैं जो ये अंदर की lines के पार्ट है इसको भी बहुत ही patiently फिल कर दोंगे फिल करने से पहले मैंने एरेजर यूज करके सारी बाकी की lines रप करती है रप करने की वज़े से वह बहुत ही neat and tidy दिखेगा अब हम बाकी के अपने जो स्पोक्स हैं उन सब को अराम से फिल कर देंगे please make sure it doesn't come out नहीं तो हमारा चक्र उतना सुंदर नहीं दिखेगा अशोका चक्र बनाने में सभी को बहुत difficulty आती है तो इसलिए आप सब के लिए वीडियो बनाया है और मेरी request है कि please subscribe the channel press the bell icon और एक like button तो आप जरूर दबा सकते हो मेरे लिए सब कुछ करने के बाद हम क्या करेंगे center में जो area हमने एक छोटा सा circle बनाया था हम उसको भी marker से fill कर देंगे अब जो हमारे spokes हैं उसके बीच में curvy line देके उसको fill कर देंगे ताकि वो चक्र का proper design बन जाए इसको बहुत ध्यान से fill करना और बहुत ही simple steps में हमारा अशो का चक्र रेडी है I hope आप सब इसको try करोगे do subscribe the channel press the bell icon and comment आपको यह video कैसा लगा Bye everyone, take care